हेलो एवरीवन, speed gyan में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि KVS ने अपनी वैकेंसीज रिलीज़ कर दी हैं। I hope आप लोगों ने नोटिफिकेशन को अच्छे से रीड कर लिया होगा और फॉर्म भी अप्लाई कर दिया होगा। अगर अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो जल्दी ही फॉर्म अप्लाई कर दें, लास्ट डेट तक आप लोग वेट ना करें, क्योंकि क्या होता है काफ़ी बार लास्ट डेट तक जाते जाते हमारे पास और भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं और हम फॉर्म फिल नहीं कर पाते हैं। ठीक है, अगर हम वैकेंसीज़ की बात करें तो काफ़ी अच्छी वैकेंसीज़ हम यहाँ पर मान सकते हैं और ये आप लोगों के लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है जॉब पाने के लिए। तो आज की जो क्लास है वो मेन रूप से हम रखने वाले हैं जो tgt Maths के कैंडिडेट हैं उनके लिए। उनको मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पर हम पूरा का पूरा सिलेबस हम कवर करने वाले हैं ए टू जेड, यानी कि जो भी हमारे पास सिलेबस है पूरा हम यहाँ पर करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी आगे वीडियोज़ आएँ उनका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच पाए। ओके, तो बिना किसी देरी के हम चलते हैं और स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा क्लास रहेगा वो रहेगा नंबर सिस्टम के ऊपर, यानी कि संख्या पद्धति। और जो क्लास हमारी रहेगी वो बायोलैंग्वेज रहेगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रहेगी ताकि किसी को भी परेशानी इसमें ना आए। चलिए नंबर सिस्टम से हम स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि नंबर सिस्टम का मतलब क्या है। नंबर सिस्टम का मतलब यहाँ पर है जहाँ पर हम नंबर्स को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, अब रिप्रेजेंट करने के लिए काफ़ी सारे सिस्टम हैं, जैसे कि हमने पढ़ा हुआ है, एक होता है बाइनरी सिस्टम, बाइनरी सिस्टम भी इसी का एक पार्ट है। उसके अलावा एक होता है डेसिमल सिस्टम, डेसिमल सिस्टम हो गया। और क्या हो सकते हैं, हेक्साडेसिमल हो गया, ऑक्टाडेसिमल हो गया। ये सारे के सारे पार्ट हैं किसके, नंबर सिस्टम के ही। लेकिन हमें सिर्फ पढ़ना है डेसिमल सिस्टम, बाकी के हमें नहीं पढ़ने हैं क्योंकि ये वाले हमारे पार्ट में या, यानी कि सिलेबस में नहीं है। डेसिमल सिस्टम हमें यहाँ पर पढ़ना है, जिसका मतलब है दशमलव पद्धति या प्रणाली, जिसको हम बोल सकते हैं हिंदी में। ओके, अगर हम बात करें टोटल हमारे पास डिजिट कितनी होती है भाई, तो हमारे पास टोटल डिजिट होती है दस। कौन कौन सी होती है देखो, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ये सारी क्या है हमारे पास डिजिट्स हैं। इन्हीं डिजिट्स से हम बड़े नंबर बनाते हैं। ठीक है, इनको एक साथ रखते हैं तो बड़ा नंबर बन जाता है। तो क्या यहाँ से कोई क्वेश्चन हमसे पूछा जा सकता है? बिल्कुल पूछा जा सकता है। क्या, देखो हमने यहाँ से एक नंबर बनाया, मान लो हमने नंबर बनाया सेवन फोर सिक्स टू, ये एक नंबर बनाया गया। इसमें हमसे पूछ लिया जाए, बताओ सेवन का फेस वैल्यू क्या है। एक होता है फेस वैल्यू, ध्यान से समझते चलना।
फेस वैल्यू हिंदी में बोलते हैं अंकीय मान। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? अंकीय मान। पूछ लिया गया, ये एक नंबर हमें दिया गया और पूछा गया बताओ यहाँ पर सेवन का जो फेस वैल्यू है वो कितना होगा, तो हम बोलेंगे कि सेवन का जो फेस वैल्यू है ना वो सेवन ही है। एक्चुअल में फेस वैल्यू का मतलब क्या है? फेस वैल्यू का मतलब है वो नंबर की एक्चुअल में वैल्यू कितनी है, वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो सेवन यहाँ पर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? सेवन अपने आप को ही रिप्रेजेंट कर रहा है। उसकी वैल्यू कितनी है सेवन की? सेवन ही है। तो फेस वैल्यू का मतलब क्या है? जो नंबर है एक्चुअल में उसी की वैल्यू। सेवन की वैल्यू कितनी है? वो खुद कितना है? सेवन ही है। तो हम बोलेंगे सेवन का जो फेस वैल्यू है वो सेवन है। फोर का फेस वैल्यू कितना है? फोर। सिक्स का फेस वैल्यू कितना है? सिक्स। टू का फेस वैल्यू कितना है? टू। और एग्जाम्पल लेते हैं, मान लेते हैं टू थ्री फोर फाइव, ये हमने एक नंबर लिया, इसका हमें निकालना है टू का फेस वैल्यू कितना होगा, हम बोलेंगे टू का फेस वैल्यू होगा टू। थ्री का फेस वैल्यू कितना होगा? थ्री। फोर का फेस वैल्यू कितना होगा? फोर। फाइव का फेस वैल्यू कितना होगा? फाइव। तो इस तरीके से हम फेस वैल्यू निकाल सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही एक और चीज होती है, कौन सी होती है? Place value. Place value Hindi में बोलते हैं स्थानीय मान। हिंदी में क्या बोलते हैं? स्थानीय मान इसको बोलते हैं। ओके, अब जैसा कि आप लोग इसके नाम से ही पता कर पा रहे हैं, यहाँ पर हमें क्या देखना है? उस नंबर का प्लेस देखना है। फॉर एग्जाम्पल हमने यही उठाया टू थ्री फोर फाइव, ये हमें दिया गया है और हमसे पूछ लिया गया बताइए यहाँ पर टू का प्लेस वैल्यू क्या होगा, स्थानीय मान क्या होगा। तो जैसा कि हम पढ़ते हैं इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, इस तरीके से ही हम इसको ब्रेक कर लेते हैं। इसको हम ब्रेक कैसे कर सकते हैं? देखो हम इसको लिख सकते हैं two thousand plus three hundred plus forty और प्लस फाइव, ऐसे ही तो लिख सकते हैं। इनको क्या करना है? ब्रेक करना है ऐसे। जैसे इसने पूछा टू का प्लेस वैल्यू क्या होगा, तो हम बोलेंगे टू का जो प्लेस वैल्यू होगा ना वो होगा टू थाउजेंड, ठीक है। थ्री का क्या होगा? थ्री का होगा थ्री हंड्रेड। फोर का क्या होगा? फोर्टी। फाइव का क्या होगा? फाइव। ये इनका क्या है? प्लेस वैल्यू है, ठीक है। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, यही नंबर फिर से ले लेते हैं। देखो सेवन फोर सिक्स टू हमसे पूछा गया है, बताइए सेवन का जो प्लेस वैल्यू क्या है, तो हम बोलेंगे सेवन थाउजेंड। फोर का कितना है? फोर हंड्रेड। सिक्स का कितना है? सिक्सटी। टू का कितना है? टू। ये इनके क्या है? प्लेस वैल्यू है। तो I hope आप लोगों को फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू का मतलब समझ में आ गया होगा कि कैसे हमें इनको निकालना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
देखो भाई, एक्चुअल में जो हमारा सिलेबस है ना वो ये है, हमें इसके ऊपर डिटेल में पढ़ना है रियल नंबर्स के ऊपर, लेकिन इसके अलावा जो भी चीज़ें हैं उनके बारे में भी हमें जानना ज़रूरी है। तो पहले उन चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा जान लेते हैं और इसको हम बिल्कुल डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि और चीज़ें हैं वो इसी से ही, इसको, इससे रिलेटेड हैं, तो उनको हम छोड़ नहीं सकते हैं, उनको भी थोड़ा-थोड़ा जानेंगे और इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए पहले उन चीज़ों को जान लेते हैं जो बिल्कुल थोड़ी-थोड़ी हैं, बाद में हम रियल एनालाइज, रियल नंबर्स के ऊपर आएंगे और इसका पूरा एनालाइज करेंगे। अब देखो यहाँ पर हमने क्या किया है, क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स, संख्याओं का क्या कर दिया गया है, वर्गीकरण कर दिया गया है, नंबर्स का वर्गीकरण कर दिया गया है। कॉम्प्लेक्स नंबर का क्या मतलब क्या हुआ, कॉम्प्लेक्स नंबर्स के नंबर के अंदर वो सारी संख्याएं आ जाती हैं जिसमें रियल भी होती है और इमेजिनरी, हर टाइप की संख्याएं किसके अंदर है, कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर। यहाँ पर कॉम्प्लेक्स नंबर को हमने क्या कर दिया है, ब्रेक कर दिया है दो पार्ट में। दो पार्ट कौन कौन से हैं, एक तो हमारा है रियल नंबर और दूसरा है इमेजिनरी नंबर, यानी कि काल्पनिक संख्याएं। रियल नंबर कौन सी है, रियल नंबर वो होते हैं जो हमारे रियल लाइफ, रियल लाइफ से रिलेटेड होते हैं, ठीक है, यानी जिनका वर्चस्व मौजूद है। और इमेजिनरी नंबर वो होते हैं जिनका कोई भी वर्चस्व नहीं होता है, यानी कि बिल्कुल काल्पनिक चीज़ें हैं, ठीक है। जैसा हम इसको रियल लाइफ से रिलेट कैसे कर पाते हैं, जैसे कि अगर हम रियल चीज़ें देखते हैं तो हमारे पास पेरेंट्स हो गए, हमारे भाई बहन हो गए, ये सारे हमारे रियल लाइफ में हमारे लिए हैं, लेकिन साथ-साथ हमारे जो माइंड में चलता रहता है बिल्कुल इमेजिनरी चीज़ें, जो काल्पनिक चीज़ें हैं, वो हमारे रियल लाइफ से बिल्कुल अलग होती हैं। इसी तरीके से हमने नंबर्स को दो पार्ट में किया है, एक है रियल नंबर और दूसरा है इमेजिनरी नंबर। रियल नंबर हम अपने जो दैनिक जीवन में जो काम आने वाली चीज़ें हैं उन सभी में इन नंबर्स का यूज़ करते हैं और इनका यूज़ हम नहीं करते हैं, ये बिल्कुल काल्पनिक है। तो जो हमारा सिलेबस है उसमें रियल नंबर हमें पढ़ना है, काल्पनिक जो संख्याएं हैं वो हमें नहीं पढ़नी है, लेकिन इसके बारे में भी हमें जानना ज़रूरी है। तो पहले इसको निपटा देते हैं कि एक्चुअल में है क्या, इसके पूरे डिटेल में नहीं जाएंगे, बस मोटा-मोटा एक बार देख लेते हैं कि इसके बारे में क्या कुछ पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इमेजिनरी नंबर देख लेते हैं, यानी कि काल्पनिक संख्या। इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, किससे करते हैं भाई, आयोटा से। इसको रिप्रेजेंट किससे किया जाता है, आयोटा से। इसकी वैल्यू आप लोगों को ध्यान रखनी है कि आयोटा की जो वैल्यू होती है ना, वो होती है minus one, under root minus one. अगर यहाँ से हम आयोटा का स्क्वायर कर देते हैं, आयोटा का यहाँ पर हम स्क्वायर कर देते हैं, तो ये कितना बन जाएगा, माइनस वन बन जाएगा।
अगर हम इसका यहाँ पर क्यूब कर देते हैं तो ये बनेगा वन। तो ये तीन वैल्यू आप लोगों को ध्यान रखनी है। आयोटा की वैल्यू कितनी होती है, under root minus one, iota square होता है माइनस वन और आयोटा का क्यूब होता है वन। ठीक है, यहाँ पर एक चीज और लिखी है, एक चीज और क्या लिखी है, products of an imaginary number and its conjugate is real number. यानी कि कोई इमेजिनरी नंबर है और उसका अगर कंजुगेट हम लेते हैं और उन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं, प्रोडक्ट अगर हम लेते हैं तो हमेशा एक रियल नंबर आता है। पहले तो ये समझ लो कि कंजुगेट क्या होता है। कंजुगेट का मतलब है, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक काल्पनिक संख्या है यानी कि इमेजिनरी नंबर है थ्री प्लस फोर आयोटा, इसका कंजुगेट क्या होगा, इसका कंजुगेट होगा थ्री माइनस फोर आयोटा। यानी कि यहाँ पर जो साइन है ना उसको हमने चेंज कर दिया है, वो इसका क्या हो गया, कंजुगेट हो गया। जैसे कि टू प्लस फाइव आयोटा है, इसका कंजुगेट क्या होगा, तो हम बोलेंगे टू माइनस फाइव आयोटा, ये इसका क्या हो गया, कंजुगेट हो गया। ठीक है, तो ये क्या कह रहा है कि कोई अगर इमेजिनरी नंबर है जो कि हमने ये वाला लिया, अगर उसका हम कंजुगेट लेते हैं तो कंजुगेट हमने ये वाला ले लिया, बोला अब इन दोनों की अगर हम मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमेशा एक रियल नंबर आएगा। तो चलो चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखो, अगर इसको हम ए मान ले, इसको हम बी मान ले, तो a plus b into a minus b वाला फॉर्मूला बन रहा है, तो क्या बनेगा, a square minus b square. तो ए कितना है, तीन, ए का स्क्वायर यानी कि नाइन हो गया, माइनस फोर आइटा का स्क्वायर सिक्सटीन आयोटा स्क्वायर, ये बना। लेकिन अभी हमने पढ़ा कि आयोटा स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन होती है। तो यहाँ पर पुट कर दें तो नाइन प्लस सिक्सटीन कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव क्या है, एक रियल नंबर है। ठीक है, तो ये वाली बात बिल्कुल सही है। इसके लिए हम कोई भी ले सकते हैं, कोई भी कंजुगेट लेंगे, उनके आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा क्या बनेगा, एक रियल नंबर बनेगा। तो इमेजिनरी नंबर्स में आप लोगों को बस इतना ही ध्यान रखना है, इसके ऊपर ज़्यादा डिटेल में हम नहीं पढ़ने वाले हैं क्योंकि ये हमारे सिलेबस पे नहीं है। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं जो हमारा मेन पार्ट है रियल नंबर यानी कि वास्तविक संख्या। ओके, इसको हमें पूरे डिटेल में पढ़ना है। ओके, इसको हमने यहाँ पर क्या किया है, इसको हमने दो पार्ट में ब्रेक कर लिया है। दो पार्ट में कैसे, एक तो वो डेसिमल नंबर यानी कि दशमलव संख्या, और दूसरा हमने ले लिया है इंटीजर्स यानी कि पूर्णांक। ओके, डेसिमल वाला देख लो 0.2, 0.111, 0.2343 कुछ भी हो सकता है। और इंटीजर्स में माइनस इनफाइनाइट से लेकर के प्लस इनफाइनाइट तक जितने भी नंबर्स हैं वो सारे किसके अंदर आ जाते हैं, इंटीजर्स के अंदर आ जाते हैं। और जीरो भी क्या है यहाँ पर, इंटीजर है। ये चीज़ भी आप लोगों को ध्यान रखनी है, जीरो भी किसके अंदर इंक्लूड हो गया है, इंटीजर्स के अंदर इंक्लूड हो गया है। तो पहले हम पढ़ लेते हैं डेसिमल नंबर। चलिए, डेसिमल नंबर, दशमलव संख्या, इसको फिर से हमने ब्रेक कर लिया है दो पार्ट में। दो पार्ट कौन कौन से हैं, यहाँ से आप लोगों को बिल्कुल ही ध्यान से चीज़ों को समझते हुए चलना है। यहाँ पर एक हुआ रिकरिंग डेसिमल और टर्मिनेटिंग डेसिमल, जिसको रिकरिंग डेसिमल का मतलब क्या है, वो संख्याएं जो बार बार रिपीट हो रही है, जिनका पुनरावर्ती हो रही है। और टर्मिनेटिंग का मतलब क्या है, यानी कि हम दशमलव को जहां पर ख़त्म कर पा रहे हैं। इन दोनों का ही मतलब क्या हुआ, ये दोनों क्या है, आवर्ती दशमलव में आते हैं। ठीक है, इनको हमने एक साइड में लिख लिया और दूसरा पार्ट हमने बनाया नॉन रिकरिंग डेसिमल, यानी कि नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल, जिनका हम दशमलव टर्मिनेट नहीं कर पर नहीं कर सकते, ख़त्म नहीं कर सकते। ठीक है, कैसे देखो, यहाँ पर हमने एग्जाम्पल लिया है 0.6। इसने बोला है कि यहाँ पर हम क्या कर पा रहे हैं, डेसिमल को समाप्त कर पाएंगे। डेसिमल को ख़त्म करने के लिए हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, देखो छः बटे दस लिख सकते हैं, दस दशमलव खत्म हो गया। 0.2 को हम क्या लिख सकते हैं, टू बाई टेन लिख सकते हैं। 0.1 को क्या लिख सकते हैं, वन बाई टेन लिख सकते हैं। और एक चीज़ और हमने आवर्ती वाली देखी, आवर्ती वाली कौन सी संख्या आती है, जैसे कि हमने लिया 0.222 और ये एंड सो ऑन चलती जा रही है, तो इनको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिखते हैं 0.2 और उसके ऊपर हम लगा देते हैं बार। ठीक है भाई, पॉइंट हटाने के लिए क्या लिखेंगे, टू बाई नाइन, ये हमने पढ़ा है, यानी कि यहाँ पर भी हमने क्या कर दिया, दशमलव को ख़त्म कर दिया है। इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, और अच्छे से समझने के लिए आप इसको ये मान लो कि ये वाला जो पार्ट है ना, इसको हम p by Q के फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी कि फ्रैक्शन फॉर्म में इसको लिख सकते हैं। लेकिन जो ये वाला पार्ट है इसको हम फ्रैक्शन के पार्ट में नहीं लिख सकते, फ्रैक्शन के रूप में नहीं लिख सकते। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये वाला 0.234567 एंड सो ऑन चलता जा रहा है, क्या यहाँ पर हम कहीं पर भी दशमलव को ख़त्म कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमें नहीं पता ये कहाँ तक जा रहा है। यहाँ पर तो रिपीटिंग चल रहा था इसलिए हमने यहाँ पर बार लगा दिया था, लेकिन यहाँ पर हम नहीं कर पा रहे, तो इसको हमने अलग से रखा है, इसको रखा है अलग से। ठीक है, इन्हीं नंबर्स को हम क्या बोलते हैं, रैशनल नंबर बोलते हैं। ठीक है, इन्हीं नंबर्स को हम क्या बोलते हैं, रैशनल नंबर बोलते हैं। यानी कि वो नंबर्स जिनको हम p by Q के फॉर्म में लिख पा रहे हैं वो क्या होते हैं, रैशनल नंबर होते हैं। कंडीशन यहाँ पर क्या होती है, कंडीशन एक होती है कि q कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होगा, q कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। जो भी नंबर है अगर हम उसको p by Q के फॉर्म में लिख पा रहे हैं तो वो क्या हो गए, रैशनल नंबर। और जिन नंबर्स को हम p by Q के फॉर्म में नहीं लिख पा रहे हैं उनको हम बोलते हैं इरेशनल नंबर।
ठीक है, ये हो गए इरेशनल नंबर। ओके, तो यहाँ से क्या बताया मैंने, रैशनल नंबर वो है जिनको हम p by Q के फॉर्म में लिख पा रहे हैं, इरेशनल नंबर वो है जिनको हम p by Q के फॉर्म में नहीं लिख पा रहे हैं। और एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं इरेशनल नंबर के, जैसे कि रूट टू हो गया, रूट थ्री हो गया, क्यूब रूट फोर हो गया। इस तरीके से कोई भी जो रूट के अंदर है और हम उनका perfect square root cube root नहीं निकाल पा रहे हैं, वो किसके अंदर आते हैं, इरेशनल नंबर्स के अंदर ही आते हैं। और अगर हम इन दोनों का सम भी करते हैं, जैसे कि अगर हम लिखा root two plus root three, ये भी किसके अंदर आएगा, इरेशनल नंबर के अंदर आएगा। तो रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर के बाद मैं फिर से बता देता हूँ इनके बारे में क्या है। P by Q के फॉर्म में जो भी नंबर लिखा जाएगा वो किसके अंदर आएगा, रैशनल नंबर के अंदर आएगा। और P by Q के फॉर्म में नहीं लिखा जा रहा है वो आएगा किसके अंदर, इरेशनल नंबर के अंदर। अब यहाँ से एक चीज़ हमें पूछनी है, क्या आप लोगों को बताना है कि क्या जो इंटीजर्स हैं वो रैशनल नंबर होते हैं या नहीं होते हैं। जो इंटीजर्स हैं वो रैशनल नंबर हैं या नहीं है? बिल्कुल है। क्यों है? क्योंकि देखो हमने इंटीजर्स में कोई भी नंबर लिया, मान लो हमने लिया माइनस टू, ये इंटीजर है, तो इसको हम टू बाई वन भी तो लिख सकते हैं, तो ये पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा रहा है। तो हम बोलेंगे कि सारे के सारे जो इंटीजर्स हैं वो भी किसके अंदर आते हैं, रैशनल नंबर के अंदर आते हैं। एक सबसे जो पॉपुलर है वो पूछा जाता है बाईस बटे सात का, क्या बाईस बटे सात रैशनल नंबर है या नहीं है? तो हम बोलेंगे कि बाईस बटे सात जो है वो रैशनल नंबर है। मैंने क्या बताया, जो भी नंबर पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जाएगा वो किसके अंदर आएगा, रैशनल नंबर के अंदर आएगा। और दूसरा होता है पाई, पाई को हम मानते हैं इरेशनल नंबर, ठीक है। बाईस बटे सात क्या है, रैशनल नंबर है, और जो पाई है वो क्या है, इरेशनल नंबर है। ओके, देखो यहाँ पर मैंने रैशनल नंबर के लिए लिखा है, इसको एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। रैशनल नंबर के लिए मैंने क्या बताया, any number that can be represented in P by Q form, यानी कि पी बाई क्यू के फॉर्म में जिसको हम रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं, लेकिन कंडीशन क्या है, कंडीशन ये है कि क्यू कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। क्यू नहीं, क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। आगे बोला है रिपीटिंग और terminating decimal can be represented in P by Q form, जो कि पीछे हमने सीखा है कि जो रिपीटिंग वाले हैं या टर्मिनेटिंग डेसिमल वाले हैं उनको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख पाएंगे, ठीक है। उसके बाद लिखा है every fraction is a rational number and vice versa. हम क्या बोल सकते हैं, हर एक फ्रैक्शन को हम रैशनल नंबर बोल सकते हैं या हर रैशनल नंबर को हम फ्रैक्शन बोल सकते हैं। इसका मतलब है ये कि फ्रैक्शन को हम क्या बोल सकते हैं, रैशनल नंबर, और रैशनल नंबर को हम क्या बोल सकते हैं, फ्रैक्शन बोल सकते हैं। ये दोनों आपस में क्या है, वाइस वर्सा।
आगे देखो, every integer is a rational number, यानी कि हर एक इंटीजर को हम किसके अंदर लेते हैं, रैशनल नंबर के अंदर लेते हैं। ये तो थी बातें किसके ऊपर, रैशनल नंबर्स के ऊपर। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि रैशनल नंबर्स क्या है। पी बाई क्यू के फॉर्म में जिन भी नंबर्स को हम लिख सकते हैं वो सारे के सारे आते हैं किसके अंदर, रैशनल नंबर्स के अंदर। रैशनल नंबर्स के अंदर आ गए हैं और इंटीजर्स को भी हम किसके अंदर मानते हैं, रैशनल नंबर के अंदर मानते हैं। ओके, आगे चलते हैं। इसके ऊपर मैंने एक क्वेश्चन लिया यहाँ पर, इसको ध्यान से देखना है और आप लोगों को करना है। क्वेश्चन क्या है देखो, which of the following set are rational. ये नंबर मैंने लिए, इसमें रैशनल भी है और इरेशनल भी है, तो कौन सा सेट यहाँ पर सही होगा जो सारा का सारा रैशनल है। सबसे पहले ऑप्शन ए देखो, इसको ध्यान से देखना है। ऑप्शन ए में क्या सारे के सारे रैशनल हैं? अगर हम बात करें रूट टू की, हमने पढ़ा कि रूट के अंदर जो भी नंबर आएंगे हम उनको किसके अंदर लेंगे, इरेशनल नंबर्स के अंदर लेंगे, अपरिमेय संख्या के अंदर लेंगे। तो ये वाला नहीं है। और एक पाई के बारे में हमने पढ़ा, पाई भी क्या है, इरेशनल नंबर है, तो ऑप्शन ए तो हमारा गलत हो गया। ठीक है भाई, अब हम आते हैं ऑप्शन बी के ऊपर। 400 क्या है, एक इंटीजर है और हमने पढ़ा इंटीजर किसके अंदर आते हैं, रैशनल नंबर के अंदर आते हैं। माइनस फिफ्टीन है, क्या माइनस वाले भी आते हैं? बिल्कुल, जब इंटीजर्स आ गए तो उसमें माइनस नेगेटिव से प्लस, प्लस, माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट तक सारे के सारे नंबर आ चुके हैं। तो माइनस फिफ्टीन भी क्या है, रैशनल है। वन बाई फोर है, बिल्कुल है, क्योंकि ये P, P by Q form में है। अब जीरो पॉइंट यहाँ पर दिया गया है zero point six eight six eight and so on. क्या हम यहाँ पर डेसिमल को टर्मिनेट कर पा रहे हैं? बिल्कुल, हम इसको क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट सिक्स एट और इसके ऊपर हम बार लगा सकते हैं। तो पॉइंट हटाने के लिए हम क्या लिखेंगे, sixty eight divide by ninety nine. हमने यहाँ पर डेसिमल को हटा दिया है, तो ये हमने पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा है। तो पी बाई क्यू के फॉर्म में इसको अगर हमने लिखा है तो ये क्या है, रैशनल नंबर है। और माइनस का टू पॉइंट फाइव जीरो ये वाला भी क्या है, रैशनल। तो हम बोलेंगे ऑप्शन बी हमारा क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। ऑप्शन सी क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ऑप्शन सी में इसने बोला है 400 ओनली। क्या केवल 400 ही ऐसा है जो रैशनल है? बिल्कुल नहीं, 400 के अलावा माइनस फिफ्टीन भी है, वन बाई फोर भी है, ये वाला भी है, ये वाला भी है। तो इसको भी हम क्या करेंगे, गलत करेंगे कि केवल 400 नहीं है, 400 के अलावा भी है। ऑप्शन डी, ऑप्शन डी को गलत क्यों करेंगे? क्योंकि यहाँ पर फिर से क्या ले रखा है, पाई ले रखा है, और पाई किसके अंदर आता है, इरेशनल नंबर के अंदर आता है, तो ये वाला भी नहीं हो सकता। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और लेते हैं। बिल्कुल अच्छे से सोच समझ के आप लोगों को आंसर करने हैं, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चंस जो है बिल्कुल लॉजिकल क्वेश्चंस हैं। ठीक है, अगर आप लोगों को अच्छे से चीज़ों का पता है तभी आप लोग इसको आंसर कर पाएंगे, वरना यहाँ पर आप गलती कर सकते हैं। क्वेश्चन क्या है देखो, which of the following statements is true. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू हो सकती है?
ऑप्शन ए देखो, ऑप्शन ए में बोला है summation of two irrational numbers must be irrational. क्या बोला है? दो अपरिमेय संख्याओं का योग अपरिमेय होता है। इंग्लिश में अगर हम ध्यान दें तो यहाँ पर मस्ट भी बोला गया है कि जरूर होगा। क्या ऐसा है? जब मस्ट लगा हुआ हो तो हम क्या करते हैं, उसके रिवर्स चल के देखते हैं। यानी कि जहाँ पर डेफिनेट कंडीशन आ जाए कि ऐसा होगा ही होगा, तो हम उसको प्रूव करने के लिए क्या करते हैं, हम उसके रिवर्स चल के देखते हैं। अगर रिवर्स चीज़ें बन रही हैं यानी कि वो स्टेटमेंट क्या है, गलत है। तो यहाँ पर बोला गया है दो अपरिमेय संख्याओं का योग अपरिमेय होता है। तो हम इसके बिल्कुल अपोजिट चल के देखते हैं क्या ऐसा होता है या नहीं होता। हमने दो अपरिमेय संख्या ली, एक मैंने लिया रूट टू और दूसरा लिया माइनस रूट टू। अब ये दोनों संख्याएं अलग हैं, एक रूट टू लिया, एक माइनस रूट टू लिया, और दोनों ही क्या है, इरेशनल है। जब हम इन दोनों का सम करते हैं तो कितना बनेगा भाई, जीरो बनेगा। और जीरो किसके अंदर आता है, रैशनल नंबर्स के अंदर आता है। तो इसकी ये वाली बात तो गलत हो गई, तो हम बोलेंगे ये वाला है गलत। ओके, आगे चलते हैं। बी में बोला है product of two irrational numbers must be irrational. दो इरेशनल नंबर्स का जो मल्टीप्लाई करेंगे वो हमेशा इरेशनल आएगा। क्या ऐसा होगा? यहाँ पर भी मस्ट लगा हुआ है, देखो कंडीशन डेफिनेट बोल रहा है ये। चेक कर लेते हैं इसके बिल्कुल अपोजिट। इसके अपोजिट हम क्या ले लेते हैं, फिर से यही दोनों चीज़ें ले लेते हैं। एक हमने लिया रूट टू और दूसरा लिया हमने माइनस का रूट। जब हमने इन दोनों का प्रोडक्ट करवाया, मल्टीप्लाई हमने करवाया, तो कितना बना, माइनस का दो बना। हमने मल्टीप्लाई किया, रूट से रूट कट गया, minus root two, minus two यहाँ पर बना है। क्या माइनस टू इरेशनल नंबर है? नहीं, माइनस टू क्या है, रैशनल नंबर है। इसलिए ये वाली कंडीशन भी इसकी क्या हो गई, गलत हो गई। ये वाली स्टेटमेंट भी क्या है, गलत है। तीसरा देखो, तीसरे में बोला है product of two rational numbers may be irrational. यहाँ पर मे बी लिखा गया है, इसने यहाँ पर संभावना दर्शाई है कि, कि दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल अपरिमेय हो सकता है। क्या ऐसा हो सकता है, बताओ? क्या दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल अपरिमेय हो सकता है? क्या रैशनल नंबर से हम रैशनल नंबर बना सकते हैं मल्टीप्लाई करके? नहीं बना सकते। इसको हम डेफिनेट गलत करेंगे कि ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। जैसे कि ये बोल रहा है क्या दो गुना दो ये इरेशनल नंबर होगा? नहीं होगा। कोई भी रैशनल नंबर की मल्टीप्लाई रैशनल नंबर से करेंगे तो हमेशा रैशनल नंबर ही आएगा। तो ये वाली तो अपने आप गलत हो गई। ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर क्या होगा, सही होगा। कैसे होगा देखो, summation of two irrational numbers may be irrational. पहले वाले में मस्ट भी लगाया गया था, यहाँ पर मे बी, यहाँ पर संभावना वो जता रहा है। क्या ऐसा हो सकता है? हाँ, ऐसा हो सकता है। तो हम कैसे ले सकते हैं, हम कोई एग्जांपल ले लेते हैं, root two plus root three जब दो इरेशनल नंबर्स को हमने जोड़ा तो ये अब इरेशनल नंबर ही आया है, ऐसा हो सकता है, लेकिन ऐसा ही होगा इसलिए हमने ऊपर वाले को गलत किया था। तो ऑप्शन डी यहाँ पर क्या होगा भाई, इसका आंसर होगा। ओके, चलिए अगला देखो, अगला क्वेश्चन क्या है, sum of two irrational numbers A and B is zero, then what can be said about their products. अगर दो अपरिमेय संख्याओं का योग जीरो है, हमने दो अपरिमेय संख्याएं ली हैं ए और बी और उनका जो सम है वो जीरो है, तो उनके गुणनफल के बारे में क्या कहा जा सकता है। ये हमारे पास ऑप्शन है। इसको बड़े ही ध्यान से आप लोगों को सोच समझ के आंसर करना है, पहले खुद से आंसर करना है, उसके बाद आप लोगों को सॉल्यूशन देखना है। ठीक है, मैं यहाँ पर करवा रहा हूँ। देखो ऑप्शन ए में इसने बोला है प्रोडक्ट मस्ट बी रैशनल। सबसे पहले तो हम दो अज्यूम कर लेते हैं कि संख्याएं क्या हो सकती हैं। सबसे पहले आप लोगों के माइंड में आया होगा कि एक बार तो हम ले लेते हैं रूट टू और एक बार हम ले लेते हैं माइनस रूट टू। जैसा कि इसने कंडीशन दिया है, दो संख्याएं इरेशनल नंबर्स को जोड़ेंगे तो जीरो आना चाहिए, जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो जीरो आ रहा है, और जब इन दोनों को मल्टीप्लाई हम करवाएंगे तो कितना आया था, माइनस दो आया था। यानी कि इरेशनल नंबर्स का सम जीरो आया है और इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो रैशनल नंबर आएगा। आप लोगों के माइंड में आया होगा ये, लेकिन ये हमेशा ज़रूरी नहीं है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हम लेते हैं टू प्लस रूट थ्री, हमने लिया एक इरेशनल नंबर और दूसरा हमने लिया माइनस का टू प्लस रूट थ्री। ठीक है, क्या ये दोनों भी इरेशनल नंबर है? बिल्कुल है। जब हम इन दोनों का सम करेंगे तो कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, और जब हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या वो रैशनल नंबर आएगा? क्या वो रैशनल नंबर आएगा? नहीं, वो रैशनल नंबर नहीं आएगा। फॉर एग्जाम्पल इसका हम स्क्वायर कर देते हैं तो कितना बनेगा, फोर प्लस थ्री और प्लस का फोर रूट थ्री, ये बना है, यानी कि सेवन प्लस फोर रूट थ्री। क्या ये रैशनल नंबर है? नहीं है। तो हम बोलेंगे ऑप्शन ए इसका क्या है, गलत है। दूसरा ऑप्शन बी देखो, ऑप्शन बी में बोला है प्रोडक्ट मस्ट बी इरेशनल, कि जब हम उनका प्रोडक्ट करेंगे तो मस्ट बी इरेशनल होना चाहिए। तो क्या ऐसा है? जब हमने ये वाला एग्जाम्पल लिया था इसमें तो ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें क्या आ रहा है, रैशनल आ रहा है, तो हम बोलेंगे ये वाली बात भी इसकी क्या है, गलत है। अब ऑप्शन सी को देखो, प्रोडक्ट में भी रैशनल। हाँ, अभी हमने निकाल के देखा कि प्रोडक्ट रैशनल हो सकता है, अभी हमने निकाला माइनस टू आया, रैशनल था। हाँ, ऐसा हो सकता है क्योंकि यहाँ पर इसने संभावना जताई है, इसलिए हमने इसको, इसको क्या किया है, सही किया है। ऑप्शन डी प्रोडक्ट में भी इरेशनल, हाँ ये भी हो सकता है, ये भी हमने निकाल के देखा कि प्रोडक्ट क्या हो सकता है, इरेशनल भी हो सकता है। तो मस्ट वाले दोनों गलत हो गए, मे भी दोनों वाले सही हो गए। ये इसके आंसर है, यानी कि सी और डी दोनों क्या है, इसका आंसर है।
ठीक है भाई, चलिए ये इनके ऊपर कुछ क्वेश्चंस थे। अब हम अपरिमेय संख्या के बारे में जान लेते हैं। वैसे तो हमने पढ़ लिया है, लेकिन यहाँ पर इसकी डेफिनेशन दी गई है। डेफिनेशन क्या है? Any real number that can not as a ratio of integers, कि जिनको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते, रेशियो के फॉर्म में नहीं लिख सकते, वो क्या है? अपरिमेय संख्या है, इरेशनल नंबर्स है। जैसे कि root five, cube root six, root seven, ये सारे क्या हैं? अपरिमेय संख्या है। ठीक है, या जिनको हम डेसिमल के फॉर्म में उनको, जिनकी डेसिमल हम टर्मिनेट नहीं कर सकते। पाई भी क्या है? एक इरेशनल नंबर है। पाई भी किसके अंदर आती है? इरेशनल नंबर के अंदर आती है। ये हम सब पढ़ चुके हैं। आगे चलते हैं। ये वाली स्लाइड भी आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट स्लाइड है ये वाली भी। इसमें क्या बोला गया है देखो, ध्यान से देखो। Between two numbers A and B there are infinite rational numbers and irrational numbers. कोई भी दो नंबर हैं उनके बीच में अनंत परिमेय और अपरिमेय संख्याएं हो सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर बोल दिया जाए तीन और चार दो संख्याएं हैं, इनके बीच में अनंत परिमेय और अपरिमेय दोनों तरीके की संख्याएं हो सकती हैं। जैसे कि पूछ लिया जाए तीन और चार दे दिया गया, हमसे पूछा गया कोई एक नंबर बताओ जो इन दोनों के बीच में रैशनल नंबर हो। तो देखो फॉर्मूला हमने यहाँ पर बना रखा है। फॉर्मूला क्या है? रैशनल नंबर निकालने के लिए ये फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या है लिख देता हूं फिर से, A K plus B upon K plus one. K की वैल्यू क्या लेनी है? वन टू थ्री फोर। अगर एक नंबर निकालना है तो के की वैल्यू कितने लेंगे? वन। दो नंबर निकालने हैं तो एक बार तो वन से निकाल दिया, एक बार हम निकाल देंगे टू से। तीन नंबर निकालने हैं तो एक दो और तीन, के की वैल्यू तीन भी ले लेंगे। जैसे कि हमें निकालना है तीन और चार के बीच में कोई भी एक रैशनल नंबर, तो ए कितना हो गया तीन, के की वैल्यू कितनी लेंगे वन इंटू वन कर दिया, प्लस बी कितना लेंगे फोर, और अपॉन कर देंगे के की वैल्यू कितनी ली थी वन ली थी, वन और प्लस वन टू, सात बटे दो कितना बना तीन दशमलव पाँच। इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है और ये क्या है एक रैशनल नंबर है। हमें दो रैशनल नंबर निकालने हैं, मान लो एक तो हम निकाल चुके थ्री पॉइंट फाइव, दूसरा हमें निकालना है तो हम क्या करेंगे, एक तो हमें निकाल निकाल लिया, दूसरा निकालेंगे। ए की वैल्यू कितनी है तीन, अब के की वैल्यू कितनी लेंगे दो, मल्टीप्लाई दो कर दिया, प्लस बी कितना है चार, अपॉन के की वैल्यू अब कितनी दो प्लस एक तीन, तीन दूनी छः और चार दस, दस बटे तीन कितना बना तीन दशमलव तीन तीन। ठीक है, ये भी किसके अंदर आएगा थ्री और फिर फोर के बीच में लाई करेगा। तो इस तरीके से हम रैशनल नंबर्स निकाल सकते हैं। ठीक है, दूसरा है हमारे पास इरेशनल नंबर्स। सेम चीज है, तीन और चार के बीच में हमें इरेशनल नंबर निकालने हैं। इरेशनल नंबर के बारे में हमने एक चीज और पढ़ी हुई है, क्या पढ़ी है कि वो नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल होते हैं।
तो हम यहाँ पर क्या ले सकते हैं, मान लो three point zero one double zero one triple zero one, उसके बाद चार जीरो वन, इस तरीके से हम चलते जाएं। क्या इनके जो डेसिमल है वो हम टर्मिनेट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। यानी कि ये किसका फॉर्म है, एक इरेशनल नंबर का फॉर्म है, यानी कि इन दोनों के बीच में एक ही वाली हो गई। आप ऐसे कोई भी एग्जाम्पल बना सकते हैं। मान लो दूसरी संख्या निकालनी है तो हम यहाँ पर जीरो की जगह वन ले लेते हैं, यहाँ पर टू ले लेते हैं, फिर वन वन ले लेते हैं, फिर टू ले लेते हैं, फिर वन वन ले लेते हैं, फिर टू ले लेते हैं। ऐसे कोई भी हम नंबर बना सकते हैं। तो इस तरीके से रैशनल और इरेशनल नंबर हम यहाँ पर निकाल सकते हैं किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच के, ठीक है। और कितने होते हैं, ये अनंत होते हैं, कितने भी हो सकते हैं। ओके, आगे देखो, अब हम चलते हैं इंटीजर्स के ऊपर। डेसिमल के ऊपर हमने पढ़ लिया, अब हम चलते हैं किसके ऊपर, इंटीजर्स के ऊपर। इंटीजर्स को हमने दो पार्ट में अलग किया है, एक पॉजिटिव इंटीजर और दूसरा नेगेटिव इंटीजर। और जीरो को हमने रखा है न्यूट्रल, यानी कि जो जीरो है वो ना ही पॉजिटिव इंटीजर है और ना ही नेगेटिव इंटीजर है, ठीक है। इसको हम न्यूट्रल बोलते हैं, ना तो पॉजिटिव में आती है ना नेगेटिव में, ठीक है। लिखा है यहाँ पर zero is neither negative nor positive but integer, परंतु किसके अंदर आता है, इंटीजर के अंदर आता है। ये जो पॉजिटिव वाले इंटीजर्स हैं वन टू इनफाइनाइट, इनको हम बोलते हैं नेचुरल नंबर्स। इनको हम क्या बोलते हैं, नेचुरल नंबर्स। और इनको हम डिनोट करते हैं एन से। डिनोट किससे करते हैं भाई, एन से करते हैं, ठीक है। लेकिन जब जीरो इसके अंदर इंक्लूड हो जाता है, जीरो को जब हम इंटीजर्स के लिए अंदर ले लेते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स के अंदर, तो ये यहाँ पर क्या बनता है, जीरो वन टू और ऐसे चलते हुए इनफाइनाइट तक। तब इन नंबर्स को हम क्या बोलते हैं, तब हम इन नंबर्स को बोलते हैं होल नंबर, ठीक है। और इसको डिनोट करते हैं किससे, डब्ल्यू से। वन से इनफाइनाइट किसके अंदर, नेचुरल नंबर्स के अंदर, और जीरो से इनफाइनाइट किसके अंदर आते हैं, डब्ल्यू, होल नंबर्स के अंदर आ जाते हैं। ओके, इसके ऊपर भी एक क्वेश्चन है, देखो क्वेश्चन बनाया गया है, ये आप लोगों को ट्राई करना है, इसका आंसर क्या रहता है। ये वाला मैं लिख देता हूं यहाँ पर कि इसको क्या लिखा गया है। देखो नेगेटिव है और इसकी पावर फोर बनी हुई है, प्लस में ये पॉजिटिव नंबर है और इसकी पावर कोई नेगेटिव नंबर है, क्या ये पॉजिटिव होगा, इसमें ये पूछा गया है। और यहाँ पर इसका मतलब है ये इसकी पावर टू है। तो इनमें से कौन सा आपका ऑप्शन है वो राइट रहेगा, ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है। इसका नेक्स्ट पार्ट एक या दो दिन में आप लोगों का आ जाएगा। तो अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि जो भी वीडियो यहाँ पर आए उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच पाए, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.